Hello friends, welcome back to CG JOB EDUCATION. साथियों, जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको शिक्षक भर्ती से जुड़ी अपडेट, चाहे वो सरकारी शिक्षक हो या प्राइवेट शिक्षक हो, शिक्षक भर्ती से जुड़ी अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। इस थंबनेल को देखकर आपको समझ में आ ही गया होगा कि शिक्षकों की भर्ती का विज्ञापन प्रकाशित किया गया है। साथियों, ये जो विज्ञापन है आपका प्राथमिक शिक्षक, स्नातक शिक्षक, स्नातकोत्तर शिक्षक, साथ ही साथ साथियों आपका ऑफिशियल वर्क के भी पद स्वीकृत किए गए हैं। क्या है पूरी अपडेट देख सकते हैं, रिक्वायरमेंट करके आपको दिया हुआ है। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर, जिसमें आपका biology, chemistry, physics, political science जैसे सब्जेक्ट के पद स्वीकृत हैं। इन चार विषयों में पीजीटी के पद स्वीकृत किए गए हैं। इसके लिए योग्यता की बात करें साथियों तो आपका पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए संबंधित सब्जेक्ट में, साथ ही साथ बीएड की डिग्री होनी चाहिए। पीजीटी में गणित और साइंस के पद स्वीकृत किए गए हैं। इसके लिए योग्यता की बात करें साथियों तो ग्रेजुएट होना चाहिए संबंधित विषय में, साथ ही साथ आपके पास बीएड की डिग्री होनी चाहिए। पीटीआई टीचर में फीमेल के पद की आवश्यकता है। योग्यता की बात करें बीपीएड या एमपीएड की योग्यता आपके पास मौजूद होना चाहिए। पीआरटी में गणित और इंग्लिश की वैकेंसीज आई हुई है। इसके लिए योग्यता की बात करें तो ग्रेजुएट होना चाहिए संबंधित विषय में, साथ ही साथ डीएलएड या बीएड की डिग्री भी आपके पास होना चाहिए। प्री प्राइमरी टीचर के भी पद हैं। इसके लिए योग्यता की बात करें तो ग्रेजुएट होना चाहिए, साथ ही साथ एनटीटी या डीएलएड की योग्यता भी आपके पास मौजूद होना चाहिए। यदि ये योग्यता आपके पास मौजूद है साथियों तो बिल्कुल आप योग्यता रखते हैं इन पदों के लिए, तो बिल्कुल आप इन पदों के लिए इंटरव्यू में शामिल हो सकते हैं। इसके अलावा आपका टीजीटी में मैथ्स और साइंस के भी पद स्वीकृत हैं। इसके लिए ग्रेजुएट प्लस बीएड होनी चाहिए। ठीक है, ये तो हो गया साथियों। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको शो हो रहा है स्क्रीन पर म्यूजिक टीचर के भी पद हैं। म्यूजिक टीचर के लिए योग्यता की बात करें तो बीएड डिग्री होनी चाहिए म्यूजिक में, ठीक है, संबंधित मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में। ठीक है, तो ये तमाम योग्यता आपके पास मौजूद होना चाहिए। यदि आप इच्छुक हैं, योग्य हैं, तो अपना जो रिज्यूम है वो सेंड कर सकते हैं। आपको रिज्यूम कैसे सेंड करना है साथियों? ईमेल your resume, अर्थात आप अपना रिज्यूम ईमेल आईडी के माध्यम से सेट करेंगे। ठीक है, सेंड कैसे करें, देखिए रिक्रूटमेंट यहाँ पर आपको पूरा दिया हुआ है रिक्रूटमेंट, ठीक है, A S A S V M at the rate Gmail dot com या इन स्कूल ऑफिस डरिंग, या आप चाहें तो ईमेल के माध्यम से अपना रिज्यूमे सेंड कर सकते हैं, या आप चाहें साथियों तो स्कूल टाइमिंग में आप जमा कर सकते हैं। या टाइमिंग देखिए 8 मार्च के पहले ही आपको जमा करना है। स्कूल की जो टाइमिंग रहती है उस बीच में जाकर भी आप ऑफलाइन मोड में आवेदन पत्र को सबमिट कर सकते हैं। दोनों मोड में आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। ठीक है, तो बढ़िया अवसर है साथियों। स्कूल की बात करें तो शुरू में ही हमने आपको बता दिया है सरस्वती विद्या मंदिर में शिक्षक की भर्ती निकाली गई है।
काफ़ी अच्छा स्कूल है, टेन प्लस टू लेवल का स्कूल है, सैलरी भी आपकी बहुत अच्छी रहेगी साथियों। तो जो भी साथी इच्छुक है बिल्कुल आवेदन करें, ईमेल के माध्यम से हो या ऑफलाइन मोड में सीधे विद्यालय में जाकर। जय हिंद।